आसलाम करने वान दिसीज में जाबर वेलकम तो जायर वसस्त रेक्ट तो आज की इस वीडियो में हम कंपैजिन करने वाले हैं सैमसंग गलेक्सी S9 प्लस का सैमसंग गलेक्सी A51 एंड A71 के साथ S9 Plus जो है एक flagship device है जो के दो साल पहले launch हुई है और इसका हम comparison करने वाले हैं Samsung Galaxy A51 और A71 के साथ जो के recently launch हुई हैं और 2020 की devices है और अगर आप लोग buy करने वाले हैं Samsung Galaxy S9 Plus या Samsung Galaxy A71 इन devices में से कोई भी device buy करने चाते हैं और कौन सी device better है तो आज का जो comparison है काफी interesting होने वाला है तो इसको complete देखीगा तो चलिए हम इसी के साथ अपने comparison की दर चलते हैं सबसे पहले बात करते हैं कि इस comparison में मैं आपको पहले ही बता दूँ कि जो S9 Plus है वो एक better device है according to me अब अब comparison देखें आप लोग भी इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक दो साल प्रानी flagship device ये आज की devices के साथ कैसे comparison कर रही हैं कैसे better हो रही हैं ये आपके लिए comparison बना है ताकि आप लोगों के जितने भी doubts है वो clear हो सकें और इसी के साथ हम सबसे पहले बात करते हैं इन devices के chipset की तो इसमें A71 में जो chipset यूज हो रहा है वो है Snapdragon 730 chipset A51 में जो chipset यूज हो रहा है वो Exynos 9611 का chipset है और आपको जो S9 Plus में chipset देखने को मिलता है वो है Exynos 9810 chipset अब यह Exynos 9810 chipset जो है वो इन दोनों devices के chipset से strong है यही chipset जो है आपको recently launched Galaxy Note 10 Lite device जो है इसी में मिलता है मतलब कि यह same जो chipset है आप दोनों devices भी देखने को मिलता है अब chipset की बात करने तो इन दोनों devices से आपको S9 Plus का chipset भी अच्छा और better strong और powerful देखने को मिलता है और इसके बाद S9 Plus में जो है अपडेट के बाद आपको Android 10 की support मिलती है उसके साथ One UI 2 भी मिलता है One UI 2 का interface भी देखने को मिलता है और इसी के साथ इस device में अपडेट के बाद आपको Dark Moon का feature भी देखने को मिलता है मतलगे आपको S9 Plus जो है दो साल पुनारी फ्लैक्टरी डवाइस में आपको यह सारे features देखने को मिलते हैं जो भी present है और अब बात करते हैं इन डवाइस के N22 Benchmark score की तो आपके पास सबसे पहले S9 Plus का N22 Benchmark score की बात करें वो है 311,973 यह आपका N22 Benchmark score है S9 Plus का और इसके साथ अगर comparison करें A51 के score का तो वो निकल के आता है मारे पास 189,526 और इसके साथ अगर A71 का N22 Benchmark score देखें तो वो निकल के आता है वो हमारे पास 272,418 अब इन तीनों के अगर comparison करें N22 Benchmark score को तो आपको सबसे स्ट्रोंग और पावरफुल जो N22 Benchmark score देखने को मिलता है CPU के लिहाद से GPU के लिहाद से वो है आपका S9 Plus का अब यह एक flagship device है दो साल पराने device है वो आज कल की device के साथ comparison कर रही है और compete कर रही है बड़े अच्छे नमबरों के साथ आपके benchmark score में पर अब बात करते हैं इस device की gaming performance की तो इस device में gaming performance है वो आपको S9 Plus में better मिलती है आपको A71 या A51 से अब better इसलिए मिलते है कि A71 या A51 में अगर आप लोग gaming कर रहे हैं तो कुछ time के बाद आपकी game जो है वो lag करना शुरू कर देती है लेकिन S9 Plus में ऐसा बिलकुल भी नहीं है क्योंकि एक flagship device है तो flagship features मिलते हैं आपको flagship power देखने को मिलती है जैसे कि आप लोगों ने N22 benchmark score से देख लिया है कि इसका GPU, CPU हर लिहाद से आपका जो N22 benchmark है S9 Plus का इन दोनों devices से काफियत तक अच्छा है और आप बात करते हैं इन devices के display की तो आपको A71 and A51 में Super AMOLED display मिलता है with full HD resolution के साथ और इसके साथ आप लोगों को एक flat screen मिलती है इस device में अगर बात करें S9 Plus के तो उसमें आप लोगों को Super AMOLED display मिलता है with 2K resolution के साथ मतलब कर जो resolution है वो double हो चुकी है obviously आपकी जो experience है video quality का वो double हो जाएगा वो इससे काफिया तक better हो जाएगा और इसके साथ इस device में आपको curve edge screen देखने को मिलती है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि update के बाद इस device में आपको dark mode की facility भी देखने को मिलती है और कुछ बंदों को जो है वो curve edge screen पसंद है कुछ को flat पसंद है तो इसके बार में आप लोग ने मुझे comment section में जरूर बताना है कि आप लोग जो है वो flat screen को vote करते हैं या एक curve edge screen को vote करते हैं इसके साथ अब इस device के material की बात करते हैं तो A71 and A51 के front side पे आपको gorilla glass 3 की sport मिलती है और back side पे आपको glastic material देखने को मिलता है मतलब कि इसकी जो back है वो glastic की है glastic Samsung का कहना है यह उनका mix up है glass and plastic का तो इसलिए उन्हें इसका glastic का नाम दिया है तो इसकी back side पे आपको glastic देखने को मिलता है जबके आपको S9 plus में gorilla glass 5 front पे मिलता है back side पे भी आपको gorilla glass की ही sport देखने को मिलती है अब glass जैसे कि आपको पता है plastic material जो है उसके scratchy जादा आ जाते हैं उसके scratchy जल्दी आ जाएंगे compare करें आप एक glass को तो S9 plus पे आपको scratchy लेट मिलेंगे मिलेंगे लेकिन लेट मिलेंगे बहुत हद तक काफी time वो उसका निकाल जाता है कि उसके scratchy नहीं आते तो यहां पे भी आपके S9 plus का एक point जादा हो गया कि आप यहां पे भी S9 plus को support कर सकते हैं कि यह device purchase करने चाहिए इसके साथ आपको S9 plus में 3D touch और always on display देखने को मिलती है always on display एक बड़ी pretty look provide करती है जैसे आपको mobile कहीं पर भी बड़ा हो तो always on display आपको एक clock देखने को मिलता है यह जो भी आपके जितने भी notification है वो आपको always देखने को मिलते हैं जो कि आपकी battery भी minor सी consume करते हैं और यह काफी अच्छा एक feature है जो कि आपको A71 या A51 में देखने को नहीं मिलता और S9 Plus जो है वो एक waterproof device है जबके आपकी A71 या A51 waterproof device नहीं है इसी के साथ जो आपको box में S9 Plus के साथ AKG की hand freeze देखने को मिलती है जबके आपको A71 या A51 में normal सी hand freeze देखने को मिलती है box में और अब बात करते हैं fingerprint scanner की तो आपको A71 या A51 में in screen fingerprint scanner मिलता है जबके आपको S9 Plus में rare mount fingerprint scanner देखने को मिलता है अब आप लोग यहां पर देखेंगे के A71 या A51 नमबर ले गें लेकिन ऐसा नहीं है मैं आपको नहीं लेके जाने दूँगा number A51 A71 को वो कुछ इस तरह से है कि जो इनका in screen fingerprint scanner वो इंतहाई ज्यादा बेकार है और मेरे पास दोनों devices यूज़ हो रही है तो A71 का कुछ हद तक बैटर है लेकिन A51 का इतना ज्यादा बेकार है कि आप सोच नहीं सकते कि वो काम नहीं करता उससे अच्छा है कि बंदर को pin यूज़ कर ले वो इस तरह बेकार है कि इस पे जो है आप जैसे थम रखें रखते हैं तो आपको कुछ टाइम के लिए थम रखना परता है इवन आपको थोड़ा सा प्रैस भी करना परता है कि वो इसली स्कैन कर ले लेकिन अगर आप इसका comparison करें वीवो या अपो की devices के साथ तो उनका काफी ज़्यादा फास और बात करतें कैमरा की तो आपको एस फिवन में क्वार्ड कामरा सेटप देखने कब मलता है back side पर जो कि आपका 48 मेंगा पिक्सल का में रखने को मिलता है और अपको और इसी साथ हम बात करें S9 Plus के camera's की तो आपको इसकी back side पे dual camera मिलते है जो के है 12 megapixel प्लस 12 megapixel का मतलब के 12 megapixel के 2 camera मिलते है उसका आप में आपको जो front selfie camera है वो 8 megapixel का मिलता है लेकिन अगर इन दोने की picture quality और video quality को देखा जाए तो इतना जादा difference नहीं है बिलकुल minor सा difference है कि even इन दोनों की जो short से मैं आपको दिखा रहा हूँ आप देख सकते हैं कि इतना जादा इसमें कोई difference नहीं है अगर जादा feel करेंगे तो हलका सा feel होगा लेकिन इनकी जो megapixel हैं उसमें आप लोग देख सकते हैं कि huge difference है अब आप लोग देखेंगे कि मैं S9 Plus को ही points दे रहा हूँ इसलिए दे रहा हूँ कि यार यह दो साल point device है अब आज की 2020 की device के साथ मैं उसको comparison कर रहा हूँ और अभी इसकी मैं price के बारे में बात करूंगे ताकि आपको confirm हो जाए कि आपने कौन सी device अगर purchase कर रहे हैं तो आपको कौन सी device purchase करनी चाहिए और अब camera comparison के साथ भी आप लोग देख सकते हैं कि इनकी जो pictures quality है वो इतनी ज्यादा huge difference रही है अब बात करते हैं इनकी बैटरी की तो आपको जो बैटरी है S9 Plus में 3500MH की देखने को मिलती है जिसके साथ आपको 50W का super fast charger मिलता है और इसके साथ आपको इस device में wireless charging support और reverse wireless charging support भी मिलती है जैसे कि एक flagship device है आपको तो flagship features तो मिलेंगे ही और अब बात करते हैं हम इनकी prices की तो यह जो S9 Plus है यह used mobile मिलेगा आपको नया तो मिलेगा नहीं क्योंकि दो साल पुराना mobile है तो इसकी जो price है यह 55,000 से आपको 65,000 के मीड में मिल जाएगी यह device अब यह depend करता है कि आपको कितनी चली मिलती है कितना used भी मिलती है इसके साथ box मिलता है, hand free मिलती है, अकेली kit मिलती है यह price जो है वो उस चीज़ पर depend करेगी कि उसकी conditions कैसी क्या है और आपको A71 जो है वो आपको 70,000 का मिलता है और A51 आपको 50,000 का देखने को मिलता है मतलब कि अब price देखा जाए और इनकी features देखे जाए इनकी CPU, GPU, इनकी performance देखी जाए तो मुझे जो personal better लगी है वो S9 plus better लगी है अगर आप लोग buy करना चाते है तो मैं आपको यह prefer करूँगा कि आप S9 plus जो device है उसको purchase करें अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं हमने pin pack device लेनी है नहीं शोक होता है कि हम flagship device की तरफ जाएं जादा जादा अची performance मिले तो वो जो हैं वो कम budget होता है उनके पास तो और अच्छी devices की तरफ जा रहे होते हैं तो इसी के साथ जो है वो अच्छी device में यही आपको prefer करूँगा कि आप लोग S9 plus की तरफ जाएं आप A71 या A51 को बिल्कुल भूल जाएं A51 की जो performance है वो बिल्कुल zero है बहुत slow device है S9 plus से comparison वो बिल्कुल उसका comparison ही नहीं बनता है S9 plus काफी powerful device है तो आप S9 plus को obviously purchase करें लेकिन purchase करते वे आप लोग यह देख लें कि इसमें कोई defect ना हो आपकी जो device है वो clean हो उसमें कोई fault बगारा ना हो उसके साथ आपको hand free मिल जाए box मिल जाए तो better है और इन तीनों device में similarity भी है कि आपको इन तीनों device में 6GB of RAM मिलेगी और आपको dual SIM की support मिलेगी इन तीनों device में और अब आप लोगों ने मुझे comment section में बताना है अगर आप लोग डिवाइस पर चेस करना चाते तो आपको उनसी device पर चेस करेंगे A71, A51 यह आप S9 Plus की तरफ चाहेंगे तो इसके बारे में आपने मुझे comment section में जरूर बताना है तो इसके साथ आज के लिवे बसिटना है अगर आप लोगोंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो लाज़ मिन सब्सक्राइब करतें और बेल आकक्ले का क्लिक करतें ताकि आपको ऐसी वीडियो के बडेट सबसे पहले मिल सके आज के लिए बस इतना ही अपना ख्यार रखिएगा अल्हाफीज